हलो फ्रेंट कैसे है आप सब वेलकम टू माई चेनल उम्मीद करती है आप लोग अच्छे होंगे तो आज हम बनाएंगे केला और भ्रेड से एक ऐसी सूइट्स जो आप लोग बोलेंगे क्या रहे यह क्या वाग क्या सूइट्स है बहुत अच्छा है तो चलो यह हमने केले ल क्या संब्सक्राइब क्यों दोनों को काट लें हमने ऊच्छा को जैसा का लिए वाटना लिची है तो अभी खोड़ाई में आप गी डाला दीजिए बटर बटर दीजिए कुछ भी ढलिए इसमें थोड़ा सा बटर भी डाल देंगे बाद में कि बटर जल जाता है इसलिए बटर मैंने पहले नहीं तो तो नहीं दाला है तो तो यह हमने बटर डाल दिया इसमें कि बटर से नira स स्टेस्ट कुछ अलग आजाता है जैसे नमकीन जैसा और थोड़ा सा उसके जैसा कि बटर में नमक होता है तो अभी इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी शक्कर केला तो ऐसे ही मीठे होते हैं अगर शक्कर डालेंगे क्योंकि हमको इनको ब्रेड के अंदर भरना है तो आगे देखिए आप कैसे ब पक जाते हम लोग फेक देते का रही है तो नहीं फेकना है उनका यूज कर लेना है कैसे भी करके हम उसको यूज कर लेंगे और अचुलि यह सबके घरों में होता ही है तो देखिए मैल्ट हो गए उसमें अभी हम थोड़े से डालेंगे ड्राइफूट क्यों है इनको हम एकदम मेल्ट कर लेंगे इनका पेश्ट बना लेगे हैं तो यह देखिए के लिए हमारे मेल्ट हो रहे हैं तब तक हाँ एक चीज आप लोगों से बोलना है प्लीज आप लोग सस्क्राइब करते मैं सब को रिटन देती हूं सब को टोटली जो भी आते हैं और मे देखिए अभी हम ब्रेड का क्या करेंगे आप देखते जाहिए तो यह ब्रेड का नाम साइट से काट लेंगे इनका जो हाट फन होता है ना साइट वाला वह हम काट देंगे हलका सा ज्यादा नहीं काटना है और आपको इसी भी ब्रेड ले ले लिजिए ब्राउन ब्रेड या कुंसा भी वाइट वाला भी तो मेरे पास वाइट वाला था अचली हमने रात को ना फ्रेज में रख दिया था इसलिए थोड़ा सा कड़क हो गया है मैंने इसको निकाल के रखा है अगर आप तुरंत ब्रेड लाते तो उसका यह निकलेगा नहीं जो इसका चूरा जैसा निकलता है तो देखिए यासे इसे साफ से हम काट लेंगे ब्रेड और ब्रेड काट के आप देखिए क्या करते हम इसमें तो इसको हम बेलेंगे जो हमारा ब्रेड मोटा जैसा होता है ना इसको हम बेल देंगे बेल के इसको हम पतला कर लेंगे यह देखिए केले को इसके अंदर भरेंगे और इसको भरनेके बाद देखिए आँसे कैसे इसको में षचा है इसमें तो यह अगर शक्कर का पानी लेना चाहते वह भी ले सकते अगर आप अंडे का बना horsepower आद्ट नहीं खाते हैं तो हमने काली साधा पानी लगाया उसमें और साधा पानी नहीं आप अगर इसमें ईए डा रोट का या कॉन फिलाबड लहाएं कि सबू लागाना है यह लागा देजिए क्यों इसको पैक करना है तो इसी साथ Rabbi इसको चारो तरफ से हम ऐसे पानी लगा के फिर हम इसको पैक कर देंगे यह देखिए इससाब से इसमें थोड़ा सा ही भा रहे हैं क्योंको ब्रेड हमारी ना रात की फ्रिज की रखी हुई है इसलिए अगर ताजा ब्रेड होता है तो ऐसा नहीं होता है और प्लीज हमारे चै पर वीडियो पर आते हैं हम सब के पर जाते हैं जो भी है नहीं आते तो वह जो ऑंपारे उसमें आ जाता है उस सब पर तो इसमें रम हम बटर डालना है कि बटर जालता है, गीं टेल दो बटर केशने हैं हम मेल्ट हो रही है तो अभी हम इसमें डालेंगे कि इसमें थोड़ा सा तिल डालेंगे है यह हमने वाइट वाला तिल लिया है और यह तिल हमारे चटक जाएंगे कि ब्रैड गरह में है स्वरी बटर गरह में तो यह देखिए चटक रहे हैं और अभी हमने जो बनाया है केले का और ब्रैड का उसको रख देंगे और उसको सिलो गैस करके उसको फ्राइए कर लेंगे जैसे सबसे जितना तया उतना रख दीचिए तो इससे क्या है न इसमें जो हमने तिल डाला है वो भी चिपक जाएगा और आगर आप इसको अंडे में या ऐसा किसी बैटर में डूबाके बनाना चाहते तो वह भी बन सकता है तो हमको अण्डा नहीं खाना है जाहु जाव हुकरें चारा प्रफ से इसे yas हो है we falling है हैbon Six two ने खाने में बहुत अच्छा बना है ये कि बहुत अच्छा बनाए ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं है हमारा बहुत चोटा-चोटा है तो दिखिए और एक दम एक क्रस्पी हो गया है लूज नहीं है कि यह चुन आप लोग बनाईए कैसे बनाते बताएं मुझे कमेंट कर सब्सक्रांères प्रल्राइब हो कुछ पर्कृत सब्सक्राइब कर दो नहीं को भी तो मिलते हैं आपको नए वीडियो में तब तक के लिए